Hello guys, welcome back to my channel and welcome back to another vlog. कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे हो। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। देखो, मैं उठ गई और उठ के आज मैं सुबह सुबह शावर ले रही हूँ क्योंकि मेरी फ़्लाइट है। वैसे भी मैं शावर ले लेती हूँ, पर थोड़ा बहुत जो भी काम होते हैं ना सुबह के, वो सब कुछ कर लेती हूँ। उसके बाद जो पसीना पसीना हो जाती हूँ, फिर मैं नहा धो के फिर मेरे यूट्यूब के काम करती हूँ। साफ़ सफाई में थोड़ी तो पसीना छूटती है वैसे, और क्योंकि कोलकाता बहुत ही ह्यूमिड सिटी है, मोस्टली विंटर के टाइम पर बस दो ढाई महीने थोड़े ठंडे रहते हैं और उसके बाद साल भर गर्मी और ह्यूमिडिटी रहती है। ऑलरेडी गर्मी शुरू हो चुकी है। एसी भी चला सकती हूँ, पर मैं ज़बरदस्ती ऐसे पोस्टपोन कर रही हूँ कि नहीं और थोड़ा जाने दो, तो मार्च I think March में एसी चलानी पड़ेगी। आज मैं यूनिफॉर्म अभी आयरन करने वाली हूँ और ये मेरी नई यूनिफॉर्म है। वैसे तो पहन के आपको नहीं दिखा रही हूँ, पर ये कुर्ती पजामा है। आपको अगर देखना है तो आप जाके इंटरनेट में सर्च कर सकते हो एयर इंडिया एक्सप्रेस यूनिफॉर्म, तो आपको दिख जाएगी। वैसे परमिशन नहीं है इसीलिए मैं आपको नहीं दिखा रही हूँ। मैं कुछ छः साल से एक यूनिफॉर्म पहनी, literally like I joined in February two thousand and eighteen और फिर फेब्रुअरी फर्स्ट से ही हमारी यूनिफॉर्म चेंज हुई है 2024। तो it was like six years for me to kind of wear that uniform. और उसके बाद जब चेंज हुई तब थोड़े दिन तो और लगती हैं आपको, क्योंकि जैसे आप घर भी चेंज करते हो तो थोड़े दिन आपको वहाँ पर एडजस्ट करना पड़ता है। We all are kind of adapting to the change. On board मुझे ऐसी भी फीडबैक मिली है कि आप लोग इस यूनिफॉर्म में बहुत अच्छे दिख रहे हो। जब ऐसी फीडबैक मिलती है तो अच्छी लगती है, पर एक इमोशन तो है हमारे उस यूनिफॉर्म के साथ, क्योंकि ये मेरी पहली जॉब है and that was the first ever uniform. तो एक इमोशन होती है सबकी, जो लोग बहुत सालों से कुछ काम कर रहे हैं और एक ही यूनिफॉर्म पहन रहे हैं उनको शायद से पता होगी। अब देखो क्या होती है कि अगर दूसरी कंपनी ज्वाइन करते हैं ना तो हमको एक रजिस्टर होती है दिमाग में कि हाँ मैंने वो कंपनी छोड़ दिया और दूसरे कंपनी ज्वाइन किए हैं तो ये चेंज है। पर अगर वही कंपनी में रहकर आपकी चीज़ें चेंज होती है ना, तब वो रजिस्टर होने में थोड़ी टाइम लगती है, पर थोड़ी देर में हम यूज़ टू हो जाएंगे। और अभी बहुत देर से मैं वेट कर रही थी क्योंकि ये जो इंडीज़ है ना यहाँ पे, वो लोग बहुत देर से भौंक रहे हैं। I don't know something must have happened. मैं जब भी रात को फ्लाइट करके आती हूँ ना, वो लोग मेरे पीछे पीछे आते हैं। जब तक मैं एकदम वो कोलैप्सिबल के अंदर घुस नहीं जाती, वो लोग लिटरली बाहर खड़े होते हैं। I know they are very good, something suspicious must have happened. मैं कोशिश भी कर रही थी देखने की कि क्या हो गया, ये लोग चिल्ला क्यों रहे हैं। बहुत देर से मैं वेट भी कर रही थी। अभी it's like one thirty at night और फिर मैंने सोचा इससे ज़्यादा वेट नहीं कर सकती क्योंकि मुझे सोना भी है। वैसे भी आज के वीडियो काफ़ी लंबी है, मुझे टाइम लगेगी, डेढ़ दो घंटे तो लग जाएगी वॉइस ओवर करने के लिए। That's why I sat. I know, just bear with this and this is not Penny, okay. Normally Penny भौंकती नहीं है। अगर कोई ऐसे आए जो मतलब थोड़े सस्पिशियस है और पेनी उनको पसंद नहीं करती तब भी जाके वो चिल्लाती है। और पेनी बहुत तेज़ चिल्लाती है। पेनी अगर चिल्ला रही है तो लिटरली कोई भी काम नहीं हो पाएगा। मैं वॉइस ओवर तो दूर की बात है, मैं कोई दूसरी काम भी नहीं कर पाऊँगी। एंड कभी कभार जब मैं खाना रेडी करती हूँ ना पेनी के लिए, अगर उस समय उसको मतलब वो सब्र नहीं हो रही है तो वो ऐसे चिल्ला देती है। एंड लिटरली एक दिन मेरे हाथ से खाना गिर गया था, like she was so loud, I got literally scared. अभी तो मुझे आदत हो गई है, पर फिर भी कभी कभार वो अनएक्सपेक्टेडली करती है ये चीज़ और फिर मैं डर जाती हूँ। तो हाँ, पेनी इज़ वेरी लाउड। और देखो अभी मेकअप करके मैं निकल गई थी फ़्लाइट के लिए। पेनी है घर पे, मैं आ जाऊँगी, अभी दो ही सेक्टर फ़्लाइट है और मैं एंट्री कर ली हूँ ऑलरेडी। और यहाँ से काफ़ी दूर पैदल पैदल चल के जाना पड़ता है, तो लिटरली यहाँ से मुझे ऊपर जाना पड़ेगा। ऑफकोर्स ऊपर जाने के लिए लिफ्ट है, पर उसके बाद पैदल चलनी पड़ती है। फिर हम पहुँच गए हैं हमारे एयरक्राफ्ट तक। ये हमारी जहाज़ है, अभी भी ये रेड कलर के है, थोड़ी देर में पेंट हो जाएगी, आई थिंक थोड़े महीने लगेंगे। And finally I am back. फिर देखो पेनी को यहाँ पे, अभी थोड़ी देर तो उसके साथ टाइम बिताना पड़ेगा। मैं जब आती हूँ ऑलरेडी मैं नीचे लिफ्ट जब दबाती हूँ ना वो बटन, उसी समय से मुझे आवाज़ आती है कि पेनी चिल्ला रही है। समटाइम्स आई रियली वॉन्डर कि उसको पता कैसे चलती है। और जब मैं फ़्लाइट के लिए ऐसे जाती हूँ ना, सच में मुझे पेनी की याद बहुत ज़्यादा आती है। लाइक मैं सोचती रहती हूँ कि क्या कर रही होगी अभी, क्या कर रही होगी। और कभी मैं फ़्लाइट से किसी को कॉल ना करूँ, कभी कभार आंटी को कॉल करके पूछती हूँ कि आप गए थे खाना दे के आए। I know like people will जज मी मे बी कि फैमिली के साथ ऐसे करते हो, फैमिली वालों के साथ मैं करती हूँ ऐसे क्योंकि मुझे पता है मेरे फैमिली वाले सबको ही like they are human beings, they would do their own thing, वो लोग मेरे लिए रुके नहीं रहेंगे। पर पेनी ऐसी है, वो मेरे लिए रुकी रहती है। तो ये एक अलग फीलिंग है, लाइक अगर आपके पास पेट है ना, आप समझ पाओगे। आज मेरी फ़्लाइट काफ़ी हेक्टिक थी और वैसे जब फ़्लाइट पर हम काम करते हैं ना, हम लिटरली भूल जाते हैं सब कुछ। और क्या होती है कि कभी कभार इधर उधर लग जाते हैं हमको और उस समय वो पेन महसूस नहीं होती है। जब मैं घर आती हूँ तो फिर ऐसे लगता है कि कहाँ लग गया था, ये दर्द हो रही है यहाँ पे। फिर नेक्स्ट डे ऐसे नीला पीला भी हो जाता है। तो like it's so strange, I think सभी के साथ होते होंगे, अगर मेरे प्रोफेशन में कोई है और मुझे देख रहे हैं तो रिलेट कर पाएंगे। शायद घर पे भी होते होंगे, अगर आप अपने धुन में काम कर रहे हो, इतना ज़्यादा डेडिकेटेड हो उस चीज़ पर, तब जाके आपको ऐसी होती है। और ये हर रोज़ होता है हमारे साथ, होता रहता है। कभी कभार मेरे हस्बैंड ऐसे बोलते हैं कि तुम फ़्लाइट ही करने गई थी ना, ये इधर नीला इधर पीला कैसे हो जाता है। मेरे घर पे कोई इस प्रोफेशन में नहीं है, तो कभी कभार उनको भी समझाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है और मुझे एक्सप्लेन करना पसंद नहीं है। तो मैं ऐसे बस हंसती हूँ एंड मैं बोलती हूँ कि हाँ, आपको क्या पता होगा कि हम क्या काम करते हैं वहाँ जाके। मैं जब इस प्रोफेशन में नहीं आई थी, बाहर से देख के मुझे भी कुछ और लगती थी ये, बट जब यहाँ मैं काम करना स्टार्ट किया तब मुझे पता चली कि ये बिल्कुल अलग है। जो हम सोचते हैं बाहर से देखकर, ये बिल्कुल भी वैसी नहीं है। It's like so much different and so much more than what you think about it, you know. और अभी जब मैं इतने साल से काम कर रही हूँ, अभी भी ऐसा है कि मैं अभी भी नई चीज़ें डिस्कवर कर रही हूँ इस जॉब के बारे में। And that is the reason like you will not get bored. और मैं ऐसे नाइन टू फाइव काम के लिए नहीं बनी हूँ। This is the best work for me, I believe कि यही काम है जो मैं कर सकती हूँ और ऐसे टाइप के कुछ काम जो ऐसे कोई फिक्स टाइम पर नहीं है, जिसका कोई फिक्स रूल्स नहीं है। भले ही हम एक पैटर्न में काम करते हैं, फिर भी there is no like hard and core rules कि आपको ऐसे ही करना है, ऐसे ही टाइम पे जाना है। और जो सबसे अच्छी बात है यह कि मतलब हर दिन अलग होती है, हर दिन आपके लिए कुछ नए एक्सपीरियंस लेके आते हैं, आप सीखते हो, आप नई चीज़ें डिस्कवर करते हो and that is the beauty of this job. और वही रीज़न है कि इतने सालों से मैं यहाँ पे सर्वाइव कर पाई हूँ, क्योंकि जो बोरिंग चीज़ें होते हैं ना उससे पता नहीं मुझे, मतलब I don't feel good about it. मुझे बस थोड़े ऐसे हसल और चैलेंजेस चाहिए होता है, जो मैं हर वीडियो में आपको बोलती हूँ। मैं आने के बाद ही पेनी को खाना खिला दी थी और थोड़ी देर फिर मैं कुछ पॉडकास्ट वगैरह सुन रही थी। एक बार मुझे ऐसे वीडियो बनाने का मन किया, मतलब वीडियो बनाना नहीं एडिट करने का, पर then my mind was already very tired. और एडिटिंग के जो काम है ना वो बहुत क्रिएटिव काम है, उसके लिए फ्रेश माइंड चाहिए होता है। अगर आपके माइंड फ्रेश नहीं है तो वो गड़बड़ होती है। तो इसीलिए आज मैंने डिसाइड किया कि पॉडकास्ट सुनने के बाद मैं सो जाऊंगी। कुछ चार दिन के बाद मुझे छुट्टी मिली है कल, और बहुत सारे काम हैं, इसीलिए मैं अलार्म भी लगा दी थी कि मुझे जल्दी उठना है और उठ के सारे काम मुझे करना पड़ेगा। लाइक जो मैं प्लान करती हूँ उसके नाइन्टी परसेंट जो है वो मैं कर पाती हूँ, टेन परसेंट कभी कभी रह जाते हैं, but for tomorrow I decided कि नहीं, वो टेन परसेंट नहीं रहना चाहिए, हंड्रेड परसेंट से मैं ज़्यादा ही करूँगी पर कम नहीं करूँगी। अभी सुबह मैं उठ गई थी, it's nine thirty in the morning, मेरी आंटी आ गई हैं और uh, देखो इतनी धूप निकल रही है ना, <laughs> लाइक नाइन थर्टी कोई नहीं बोलेगा, पीपल will say कि अच्छा बारह बज गए हैं, पर हाँ इट्स जस्ट नाइन थर्टी। और उठने के बाद ही कैम्फर बर्न करती हूँ, मैं अकेली रह रही हूँ एंड जब भी मैं अकेली बोलती हूँ तो आप बोलते हो कि आप लोग मेरे साथ हो। ऑफकोर्स आप लोग मेरे साथ हो और सब कोई मेरे साथ है, पर फिर भी रात को मुझे वो फीलिंग पता नहीं क्यों आती है कि I am alone, I become so conscious at night कि हाँ मैं अकेली हूँ और मुझे नींद नहीं आती है। ये मुझे होटल में भी होती है, पता है, पता नहीं ये क्यों होती है मुझे। Like I am trying to overcome this so much but it's being so difficult, पर मुझे ओवरकम करना है इसको। मैं मेरे दोस्तों को भी बोल रही थी इसके बारे में एंड they are like आप मेरे घर आ जाओ, पर वो एक परमानेंट सोल्यूशन नहीं होती है। लाइक मैं आपके घर आ भी जाऊंगी, मैं कुछ दिन रह भी लूँगी, पर उसके बाद like I want to get rid of this. Like क्यों, क्यों डर लगती है मुझे, क्या फ़र्क है दिन में और रात में कि मुझे दिन में डर नहीं लगती, मैं दिन में बिल्कुल सही रहती हूँ, और रात को क्यों मुझे नींद नहीं आती है। So I am trying a lot of things, I will let you know कि कौन सा बेस्ट काम किया। ऑफकोर्स कैम्फोर काम कर रही हैं मेरे लिए, जब मैं थकी हुई रहती हूँ मैं सो जाती हूँ and I am restricting myself from watching things जो मुझे uh, थोड़ा सा ऐसे डर दिलाती है, पर at the same time I am such a like kind of personality जहाँ पे मुझे वो सारी चीज़ें बहुत पसंद है। लाइक जो भी डरावनी चीज़ें होते हैं ना वो मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है, और जब मैं थोड़ी सी देख लेती हूँ फिर मुझे नींद नहीं आती। So I am trying to restrict myself from all of that but yes like आप लोगों को ये प्रॉब्लम होती है क्या? आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चलो अभी मैं कपड़ा वगैरह वॉश करने के लिए वॉशिंग मशीन में डाल दिया। और ये जगह है जो थोड़ा सा मैं रीऑर्गेनाइज करूँगी। ये जगह बहुत दिन से वैसे के वैसे ही देखे थे आप, शायद एक साल से ज़्यादा हो गए हैं। शुरू शुरू में मैं थोड़े डिफरेंट करती थी एंड शुरू में this place used to be like completely empty. और मुझे याद है कि लास्ट ईयर जिस समय से मैं वीडियो डालना स्टार्ट की हूँ ना, उस समय हम ये सारे फर्नीचर्स जो है वो एक एक करके खरीदे थे। First I believe we purchase the sofa and then we purchase the tea table और फिर एक जो हमारा ड्रेसिंग टेबल है विद the mirror वो हम खरीदे थे। फिर बाद में मैं मेरे हस्बैंड को बोली भी नहीं थी, ऐसे ही मैं चली गई थी क्योंकि वो शॉप जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई and I have purchase this chest of drawer जिसके ऊपर मैं अभी मैं सामान रख रही हूँ। और फिर जहाँ पे हमारे भगवान के मूर्तियाँ रखे हैं ना, वो भी मैं सेम टाइम पर परचेज़ की थी। तो ये दोनों मैं बाद में परचेज़ की। फिर we have purchase the bed. तो बेड सेपरेटली परचेज़ किया था क्योंकि हमारे एक रॉट आयरन के बेड थे जो कि बहुत फ्लिम्जी थी और मुझे हमेशा से ही एक वुडन बेड चाहिए था। My husband wanted to make it like sesame wood का, जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी है और साथ में बहुत हैवी भी है। और हम यहाँ पे रेंट पे रहते तो मैंने सोचा कि नहीं, इतना हैवी सा बेड नहीं खरीदेंगे, रादर वो रबर वुड का खरीदते हैं जो थोड़ी मतलब इट्स डिसमेंटलेबल। पता नहीं मुझे ये डिसमेंटलेबल वर्ड डिक्शनरी में होंगे कि नहीं, पर आई मेंट कि जो हम खोल सकते हैं और फिर ये हल्के भी होते हैं तो मूव करने के लिए इट्स वेरी ईजी, इसीलिए we decided कि रबर वुड का खरीदते हैं। और ये बेड भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी, पर I had a different kind of a picture और मैं भूल गई थी कि यहाँ पे वो जो मैं पिक्चर कर रही हूँ वैसे बेड को नहीं रख सकते। आज मैंने बिग बास्केट से भी चीज़ें मंगवाए थे, जो भी चीज़ें ख़त्म हो गए थे तो वो सारी चीज़ आ गई हैं और पेनी आ गई है डिलीवरी लेने के लिए। और अभी चीज़ें काउंट भी कर रही है कि ठीक ठाक आई है कि नहीं। सो फनी, लाइक वो आ जाती है एंड जो डिलीवरी लोग आते हैं ना वो लोग भी बोलते हैं कि अगर हो सके तो पेनी ही डिलीवरी ले लेगी। सच में लाइक कभी कभार उनको लगता है ना कि ये मतलब लड़का है पेनी जो है। और यहाँ पे सामान लेते लेते मैं उनको वही बोल रही थी कि नहीं लड़का नहीं है, ये लड़की है। सो I know like उसका वॉइस ऐसा है, उसका एटीट्यूड भी कभी कभार मुझे लगती है कि she is like very masculine at times just like me. और मैं सुनी थी ऐसे कोई तो मुझे बोल रहा था ऐसे जो पेट होते हैं ना हमारे,
वो अपने मास्टर की जो पर्सनैलिटी है उसको अडप्ट करते हैं।
So Penny in general is very very sweet until and unless you are kind of messing with her, but if you mess with her she can she can kill you. <laughs> तो वही है, एक बार मेरे हस्बैंड को भी काट दी थी पर उनका गलती था। पेनी समवन वो कभी किसी को हार्म नहीं पहुंचा सकती है until unless you are kind of putting her into the situation की वो काट लेगी आपको, आपने उतना वो कुछ किया होगा। तो मेरे हस्बैंड क्या करते हैं ना, खेलने के चक्कर में कभी कभार ऐसे ही पकड़ लेते हैं ज़ोर से, ऐसे खींच देते हैं, पाँव ऐसे खींच देते हैं।
एंड पेनी खेलती है, खेलते खेलते उसको ऐसा लग जाता है अचानक से। अब उस दिन ऐसा हुआ था कि मैं तब से बोल रही हूँ कि मत करो ऐसा, आप दोनों मत करो। पेनी तो सुन नहीं रही है, पर मेरे हस्बैंड तो सुन सकता है ना, नहीं सुन रहे हैं, दोनों ऐसे कर रहे हैं। And I am like something will happen, okay मत करो ऐसा। सुने नहीं। फिर मैं अपने कमरे में चली गई थी, मैं कुछ काम कर रही थी और अचानक से मेरे हस्बैंड आए और फिर आके मुझे दिखा रहे देखो काट लिया, खून निकल रहे हैं। एंड मैं अपने लोगों के साथ ना, जिनको मैं अपना मानती हूँ, उनके साथ मैं बहुत मीन हूँ, मैं ऐसे ब्लंटली चीज़ें बोल देती हूँ। एंड I am like बिल्कुल सही हुआ, इसी की ज़रूरत थी।
अब इतना भी ज़्यादा नहीं था, थोड़ी देर में खून निकलना बंद हो गया, क्योंकि एक तो जो डॉग्स होते हैं उनके टीथ बहुत ऐसे ब्लंट होते हैं, इट्स नॉट वेरी शार्प। और फिर पेनी को इंजेक्शन भी लगवाए हुए हैं ऑलरेडी हमने, और थोड़ी देर में ठीक नहीं होती, फिर ऑफकोर्स जाना पड़ता। पहले मेरे हस्बैंड के पास सेम ब्रीड के पेट थे, they have had a Dalmatian. मैं शादी के बाद भी देखी थी, आई थिंक छः सात महीने तक she was there, it was also girl.
और वो कुछ तीन साढ़े तीन साल की थी and she died for some reason. मैं उस समय इतनी अटैच नहीं थी उसके साथ because मैं तभी तभी आई थी और मैं इससे पहले कभी मैं, मेरे घर पे कभी पेट नहीं था। जैसे पेनी के साथ मैं बहुत अटैच्ड हूँ and she was like huge. जैसे पेनी को आप देखते हो ना, छोटी सी है, ऐसे cute C, but Rosie was not like that. Her name was Rosie. Even though she was a girl, पर वो ऐसे बिल्कुल एंग्री यंग वुमन थी। और पेनी जैसे बहुत ज़्यादा मुझे रिजेंबल करती हैं because शायद बचपन से एकदम दो महीने की उम्र से मैं उसको पाली हूँ। So she is like ninety percent like me. बहुत स्वीट है बिल्कुल एकदम, आपको कभी लग ही नहीं सकती कि काट सकती है किसी को। पर हाँ, if you mess with her then you don't know what she is. तो इट्स सेम लाइक आप भी कभी देखे नहीं होंगे वीडियो में, क्योंकि आप हम रीज़न नहीं देते उसको ऐसे गुस्सा होने के। पर अगर जैसे हम, मैं भी ऐसी हूँ, आप मुझे भी नहीं देखे गुस्सा होते हुए, पर अगर मैं गुस्सा हो जाती हूँ तो I am totally different. I think बहुत कम लोग हैं जो मुझे ऐसे गुस्सा होते हुए देखे हैं। I you should never kind of imagine और desire to see me like that. और इवन पेनी, जैसे मेरे हस्बैंड को काट भी ली थी, तो हाँ वो रोज़ी भी एक बार काट लिया था मेरे हस्बैंड को। तो मेरे हस्बैंड ऐसे रात को खाना खिलाने के लिए जाते थे और फिर थोड़ी देर उसके साथ खेलते थे, फिर आ जाते थे। अब मैं दूर जाके खड़ी थी क्योंकि वो मुझे देखकर भौंकती थी, तो मैं बहुत दूर खड़ी थी। And I can see that they are playing, they are playing, they are playing, and I am very new to their house at that time. Maybe बस दो तीन महीने होंगे हमारी शादी को। और अचानक से I can see like she started like ऐसे थोड़ा चिल्लाई, and then I can see blood flowing everywhere. I thought कि क्या हो गया है, <laughs> मुझे उस समय तक भी बिलीव नहीं हो रही थी कि उसने काट लिया। मुझे हर जगह खून दिख रही है और I am like maybe उसके दांत में लग गई है, मतलब रोज़ी के दांत में लग गई है। But later I realise okay ये मेरे हस्बैंड के थंब से आ रहे हैं, and he has got some three और फोर स्टिचेस आफ्टर that. और उसके बाद भी
उनको अभी भी मना करना पड़ता है। लाइक सीरियसली ये, ये हो चुका है आपके साथ, उसके बाद भी आप कैसे ये भूल सकते हो कि नहीं करना चाहिए। क्या होती है ना कि हम इंसान हैं, हमको दर्द होने से हम बता सकते हैं, पर जो पेट्स है वो बता नहीं सकते ना, तो उनका रिएक्शन होगी, उनका क्या होगी रिएक्शन, वो नहीं तो भौंकेगी और अगर और ज़्यादा गुस्सा होगी तो काट लेगी ना। तो ये कैसे समझाए। कभी कभार ना मुझे ये लगता है कि मैं क्योंकि मेरे हस्बैंड से बहुत छोटी हूँ उम्र में, तो even though I have a lot of life experience, मैं बाहर निकल गई हूँ बहुत कम उम्र से और इतने सालों से मैं इतने सारे लोगों से डील करती हूँ, मैं देखती हूँ, एनालाइज करती हूँ, तो एक एक्सपोजर है जिसके वजह से मेरी भी एक लाइफ एक्सपीरियंस रहा है। पर फिर भी उनको लगता है कि मैं बच्ची हूँ, मेरे को क्या ही पता है, तो मैं कुछ बोलती हूँ ना वो सीरियसली नहीं लेते। इसीलिए आजकल मैंने बोलना ही छोड़ दिया कि चलो आप गलत करोगे फिर भुगतोगे, फिर आके मेरे पास रोना, और वैसे ही करते हैं लिटरली। चलो पेनी को अभी नहलाती हूँ मैं, जाने के लिए कितना नाराज़ हो रही थी आप देखे होंगे, मेरे को लिटरली पाँच बार ऐसे भागना पड़ा उसके पीछे, फिर जाके नहाई, और नहाने के बाद अभी भाग के जा रही है। देखो मतलब she will not even dry herself, और कितनी क्यूट लग रही है। She looks like she is just like a year old. आपको बिलीव होगी, she has turned four years in this February twenty eight. तो twenty eight February was her birthday. Yes, uh, हमने सेलिब्रेट नहीं करा है। देखो मैं बहुत प्रैक्टिकल इंसान हूँ, मैं शायद सालों के बाद इस साल मेरे बर्थडे में दार्जिलिंग गई थी, नहीं तो मेरे बर्थडे ऐसे ही बीत जाते हैं। और अगर सोशल मीडिया नहीं होती शायद मैं भूल भी जाती कि ये आज मेरी बर्थडे है। अब अगर आपको जज करना है तो कर लो, पर यही रियलिटी है। चलो अभी पेनी को मैं छत पे लेके गई थी और वापस भी आ गई हूँ। बीस, पंद्रह बीस मिनट लगे, अभी काफ़ी ज़्यादा धूप थी, मैं भी शायद सूख गई हूँ पेनी के साथ साथ और टैन भी हो गई हूँ क्योंकि सनस्क्रीन लगा के नहीं गई थी। एक तो इस समय मतलब पूरा स्किन केयर करने से पहले मैं सनस्क्रीन नहीं लगा सकती, और आने के बाद फिर मैं आराम से स्किन केयर कर रही थी। एंड यस, जब भी विंटर ख़त्म हो जाती है ना, ड्राइनेस ज़्यादा बढ़ जाती है, फिर पूरे बॉडी में आपको अच्छे से लोशन लगाने पड़ते हैं, फिर चिपचिपाहट भी होती है, पर then वो ड्राइनेस की वजह से जो खुजली होती है ना, मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, इसीलिए आज ज़्यादा करके मॉइस्चराइज़र लगा ली मैं। और फिर मैं कपड़े धो दी थी, वो सब कुछ पड़ा हुआ था because ये सारे काम में ऑक्यूपाइड हो गई थी। कितने सारे काम किया मैंने, ऑर्गेनाइज़ किया चीज़ें, वो जगह जो है उसको मैं रीऑर्गेनाइज़ की, फिर जो सामान आए थे वो सब कुछ मैं समेट के रख ली, फिर पेनी को नहलाई, मैं खुद नहाई और फिर छत पे लेके गई। और अभी मैं दिन के सबसे इम्पोर्टेंट काम कर रही हूँ जो कि है पूजा। इससे पहले मैं सारे काम इसीलिए कर लेती हूँ ताकि मैं पूजा में कंसंट्रेट कर पाऊँ, नहीं तो मेरे दिमाग में यही चलता रहता है कि इतने सारे काम बचे हैं, इतने सारे काम बचे हैं। तो सब कुछ करने के बाद मैं नहा धो के पूजा करती हूँ ताकि I am like totally in here invested in this process. और ये ना मैं अभी अभी कर रही हूँ, पहले आप नहीं देखे होंगे ये जो प्रोसेस मैं अभी की हूँ ये करते हुए। This was suggested by someone, जब भी राइट टाइम होगी तभी आपके साथ मैं शेयर करूँगी। I don't know मैं आपके साथ शेयर कर भी सकती हूँ कि नहीं, मुझे उनसे परमिशन मांगना पड़ेगा।
और ये एरिया आपको पहले दिखाना भूल गई थी, इसलिए बाद में मैंने क्लिप्स ऐड कर दिए हैं। So this is a photo frame जो मैं बना के लेके आई थी अभी पेनी के साथ, and this photo is looking so pretty. और ये एरिया कुछ इस तरह के दिख रही थी।
अभी मुझे पता है कि मुझे सोना नहीं चाहिए, but I am feeling too tired, इतने सारे काम कर लिया। I just want to rest my eyes for a while, maybe I will take a nap for maybe half an hour. Penny भी मेरे साथ काम कर रही थी, पर फिर भी उसमें इतना ज़्यादा एनर्जी है कि यहाँ पे खेलने के लिए आ गई थी। So I was playing with her for a while and then I was telling her कि थोड़ी देर के लिए सो जाते हैं, I am very tired, and she finally agreed to sleep with me for half an hour. और यहाँ पे देखो कैसे सो रही है, she is so cute. और फिर जाके हम थोड़ी देर के लिए सो गए। फिर शाम हो चुकी है अभी, और अभी उठने के बाद मैं फिर से पूजा करूँगी एंड I burn लोबान। सो मैं चीज़ें बर्न करती रहती हूँ ना, लाइक सुबह मैं कैम्फर बर्न करती हूँ, फिर अभी लोबान बर्न कर रही हूँ। मोस्टली लोबान कैसे बर्न करते हैं बंगाली घरों में ना, आप देखे होंगे वो धूना बोलते हैं जिसको, एंड we call it धूनाची। So yes, there is this मिट्टी का पॉट जिसके अंदर हम वो नारियल के नहीं होते हैं, I really don't know क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं नारकेले छोपड़ा। And then we put it वो जो पॉट के अंदर, और उसमें आग लगाते हैं, and then we put लोबान inside this.
And that is the conventional way, but it becomes lil messy. आप सभी को पता होगा because Durga Puja में धुनाची नाच is like a thing, और वो धुनाची है जिसके अंदर वो आग जो आपको स्मोक दिखती है ना, so that is how it's created. इसीलिए मैंने ये वाला ख़रीदी हूँ। इसके अंदर आप वो जो काइंड ऑफ पॉट ऑलरेडी बनी हुई आता है, आपको रेडीमेड मिलती है, उसके अंदर लोबान भी होती है। You just put it like धूप जैसा ऐसे जला दो, धूप मतलब अगरबत्ती, हम धूप बोलते हैं इन बंगाली, बस अगरबत्ती जैसा जला दो और फिर वो लोबान जैसी है। So it consumes less time और फिर ये थोड़ी लेस मेसी है then अगर आप कन्वेंशनल वे में करते हो। और पेनी को मैं ऐसे स्नैक्स खिला दी हूँ and then I am making tea. आप लोग मुझे ये चाय बनाने के लिए कुछ कुछ प्रोसेस बोले हो, जिसमें से एक दो मैं ट्राई की हूँ, एंड ये वाला जो है ये मुझे सही लगती है। तो इसमें क्या करती हूँ मैं, सबसे पहले दूध और फिर थोड़ा सा उसके साथ पानी ऐड करती हूँ, and then I let the milk kind of boil for a while. उसके बाद फिर मैं इसके अंदर शक्कर और जो चाय पत्ती है वो डाल के थोड़ा देर इसको उबालने देती हूँ, एंड then that's all. आप मसाला भी ऐड करने के लिए बोले थे, पर अभी गर्मी के टाइम पर मुझे अदरक एंड ये सब कुछ ऐड करने का मन नहीं कर रहा है। वैसे भी I don't like इलायची, मुझे इलायची पसंद नहीं है, इलायची का स्मेल एंड नथिंग अबाउट इलायची, I don't like इलायची।
यस, चलो अभी मैं चाय लेके आ गई हूँ and I am having this toast. मुझे ये अभी अच्छी लग रही है। I know winter में अच्छी लगनी चाहिए थी, पर पता नहीं क्यों मुझे अभी अच्छी लग रही है। सो मैं बहुत सारे लेके आ गई हूँ। I literally took like four और फाइव ऑफ देम। मोस्टली मैं चाय एज इट इज़ पीती हूँ। I don't have cookies on all with that, but it's not a good habit. मेरे पापा मम्मी हमेशा बोलती है कि चाय के साथ कुछ खाया करो, मतलब कुकीज़ वगैरह। तो हाँ, अगर टोस्ट अच्छी लगती है तो मैं toast, I will have toast with tea in the morning specially. और यहाँ पे मेरे लैपटॉप जो है वो सही से काम नहीं कर रहे हैं बिकॉज बहुत दिन हो गए हैं मैंने इसको चलाया नहीं है। I am getting so annoyed. Penny came here to kind of help me, but instead we are looking at her photo and she is looking at the photo like who is this. Penny जब छोटी थी ना उस समय के एक फ़ोटो कैमरे मतलब लैपटॉप के स्क्रीन में लगे हुए थे। फिर ये लैपटॉप काम नहीं कर रहा था, फिर मैं उसको छोड़ के आ गई थी। यहाँ पे पेनी को खाना खिला दी हूँ। I am so glad you know कि आप लोग मुझे एडवाइस भी किए थे कि आप ना दी कैमरा ले लो, कैमरे से हैंडी होती है, आप कहीं भी वीडियो बना सकते हो, फुटेजेस भी स्मूथ होती है। Thank you so much guys for like giving that idea. I am so happy कि मैं finally from a camera I shifted to lap, I mean not laptop, what I am saying, to mobile phone. I know कभी कभार मेरे फ़ोन भी हैंग करते हैं, गर्म हो जाते हैं and all, because I work so much and I don't blame the phone because मैं बहुत ज़्यादा काम करती हूँ फ़ोन के ऊपर। लैपटॉप और कैमरे के साथ ना it becomes really difficult. Maybe कोई अगर बस उसी में काम कर रहे हैं उनके लिए सही है। मेरा कैमरा मैं कभी ब्लेम नहीं करूँगी, the camera is top notch quality, but it needs a lot of light to kind of put across the things the way I want to put it, और फिर बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम करती है एडिट करने के लिए एंड ऑल। चलो अभी ये सब छोड़ो, काम वाम कर लेंगे, अभी मैं बहुत टायर्ड हूँ, सो जाते हैं। मैं पेनी को खाना खिला दी हूँ and how she is here standing behind me, ऐसे ही करती है पता है। And Penny is very soft, she is like a soft toy. और मैं ऐसे जब उसके ऊपर ऐसे सो रही थी मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और मैं जिन लोगों से ली हूँ ना पेनी को, मेरे फ्रेंड है जो सिमोना है, आपको पता होगी, उनके पास भी तीन है पेनी के ही, अ, मतलब ancestors and all. They are not very soft, पर पेनी के जो डैड है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, पर पेनी इज़ द सॉफ्टेस्ट, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है पेनी। और ये देखो मेरे लोबान के जो पॉट है उसको मैं साइड में रख दी हूँ। And this is something I have purchase recently and this has become a new obsession, मैं ये करती रहती हूँ। तो ये ना जो पेनी के बाल है इसमें चिपक जाती है and there is a way to remove it. मैंने एक छोटा वीडियो भी बनाया है, मैं आज ही पोस्ट करूँगी, आपको दिखाऊंगी। और ये ना एडिक्शन हो जाती है, आपको पता है, आप करते रहते हो ये। मतलब फर्स्ट जब मिली थी मैं तीन चार दिन बस यही कर रही थी and it's like so satisfying at times.
मैं झाड़ू से करती थी, आप लोग मुझे मना करते झाड़ू से मत करो, even if it is made out of plastic but then still झाड़ू ही है ना, नहीं करना चाहिए एंड ऑल। और हाँ, एक बात बताना मैं आपको भूल गई हूँ, जो मिरर के बारे में आप बोले थे ना, वो मिरर मैं हटा दी हूँ, आप पहले देखे होंगे, वहाँ पे मैंने कुछ और लगा दिया है। और आज के vlog को मैं यहीं पे समाप्त करने वाली हूँ। काफ़ी लंबी vlog थी, वैसे लंबी vlog बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम और एनर्जी जाती है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप ज़रूर से लाइक कर देना, कमेंट भी करना और अगर हो सके तो शेयर करना। मैं वैसे तो शेयर करने के लिए नहीं बोलती हूँ क्योंकि पता नहीं आप कंफर्टेबल होंगे कि नहीं, पर अगर पॉसिबल है तो शेयर भी करना। तो चलो मैं मिलती हूँ आपके साथ जल्दी। Bye bye, take care, I will see you again very soon.